कैसा लगेगा अगर आप सिर्फ बातों से ही लोगों का दिल जीतने लगे, उन्हें कन्विंस कर सकें, उनसे अपनी बात मनवा सकें। आपको कितनी भी अच्छी इंग्लिश बोलनी क्यों ना आती हो, और इंग्लिश ही नहीं आपको दुनिया की चाहे सभी भाषाएं क्यों ना आती हों, लेकिन अगर आपको ठीक तरह से बात करना नहीं आता है, अपनी बात लोगों के सामने रखना नहीं आता है, तो वो सभी भाषाएं आपके लिए बेकार हैं। क्या आपको भी लगता है कि आपका कम्युनिकेशन स्किल तो अच्छा है पर इफेक्टिव नहीं है? क्या आप इसे इफेक्टिव बनाना चाहते हैं? आज ये टॉपिक आपका कम्युनिकेशन स्किल को सुधारने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको आठ ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिन्हें फॉलो करने के बाद आप अपनी बात से किसी का भी दिल जीत सकते हैं। Number one, point to point बात करें। जब भी आप किसी से बात करो ना, तो पॉइंट टू पॉइंट बात करो। कुछ लोगों की आदत होती है कि बात चाहे जो भी हो, पर वो सीधे पॉइंट पर नहीं आएंगे, बल्कि एक ही बात को अलग-अलग तरीके से घुमा फिराकर बात करेंगे। ऐसे लोगों को ना पकाऊ कहा जाता है, और ऐसे में सामने वाला इंसान पूरी तरह से उस इंसान से पक जाता है। तो सबसे पहले अगर आपको अपने कम्युनिकेशन स्किल को स्ट्रांग बनाना है तो आपको किसी से भी पॉइंट टू पॉइंट बात करनी आनी चाहिए और कोशिश करें कि आप लिमिटेड ही बोलें। नंबर टू, सम्मान दें और उसके शब्दों की प्रशंसा करें। जब दो लोग आपस में कम्युनिकेट करते हैं तो इस केस में 90% लोग अक्सर ये करते हैं कि वो किसी भी पोस्चर में खड़े रहकर बस सुनते रहते हैं, ना तो रिएक्ट करते हैं और ना ही कुछ बोलते हैं। इसे कम्युनिकेट करना नहीं बल्कि डाइजेस्ट करना बोलते हैं। इससे सामने वाले को लगेगा कि उसकी बातों में आपको कोई इंटरेस्ट ही नहीं है, या फिर आप उसकी बातों को सुनना ही नहीं चाहते, आप उसे इग्नोर कर रहे हैं। इसीलिए जब भी आप किसी से बात करो तो कठपुतली की तरह चुपचाप खड़े होकर सिर्फ सुनो मत, बल्कि अपनी राय व्यक्त करिए ना, या अगर उनकी राय सही है तो उसकी प्रशंसा करिए। ऐसा करने पर लोग आपको एक बुद्धिमान इंसान की तरह देखेंगे। इसीलिए बातों को गौर से सुनें और ठीक तरह से अपनी बात को रखें। नंबर थ्री, बॉडी लैंग्वेज को ठीक करें। आपका बॉडी लैंग्वेज भी आपके कम्युनिकेशन स्किल में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है और काफ़ी हद तक इंप्रूव करता है। आपका कम्युनिकेशन स्किल कितना अच्छा होगा ये आपके बॉडी लैंग्वेज पर भी डिपेंड करता है। जैसे कि अगर आप किसी से बात कर रहे हैं तो आपका पोस्चर उसी अंदाज में रखो जिस अंदाज में आप बातें कर रहे हो। आंखों में देखते हुए बात करो ना। आपका जो बॉडी पोस्चर होना चाहिए वो प्रभावशाली होना चाहिए, जिससे सामने वाले इंसान के ऊपर आपके बातों का प्रभाव पड़ सके। इसीलिए अपने कम्युनिकेशन स्किल को बेटर करने के लिए अपने बॉडी लैंग्वेज पर भी ध्यान देना जरूरी है। नंबर फोर, मोबाइल फोन से दूर रहना।
मैंने बहुत से लोगों को देखा है कि जब भी कोई इंसान किसी इंसान से बात करता है तो उस वक्त भी वो फ़ोन से चिपके रहते हैं। अगर आप सामने वाले से बात कर रहे हो और सामने वाला इंसान बिना आपकी बातें सुने बस अपने मोबाइल पर ही आंख गड़ाए बैठा है, जैसे कि उसे कोई मतलब ही नहीं है कि आप उससे क्या कह रहे हो। अब आप ही बताओ, अगर कोई शख्स आपसे इस तरह से कम्युनिकेट करता है तो क्या आपको अच्छा लगेगा? जाहिर सी बात है, ये आपको बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए आपको भी ऐसा नहीं करना चाहिए। जब आप किसी से बात करते हो तो उस समय अपने मोबाइल से थोड़ी दूरी बनाकर रखो। और एक बात कि जब भी आप किसी से बात करो तो अपनी घड़ी की तरफ मत देखो। सामने वाले को ऐसा फील मत करवाओ कि जैसे आपके पास उसकी बात सुनने का वक्त ही नहीं है। नंबर फाइव, आलस्य से बात ना करें। बहुत से लोगों की आदत होती है कि वो समझते हैं कि जैसे उन्हें कोई परवाह ही नहीं है कि सामने वाला उनसे क्या कहना चाह रहा है। उन्हें बस अपनी बातों को रखने और उन्हें साबित करने की परवाह होती है। उन्हें ये लगता है कि उनका बोलना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बस वो बोलते ही जाते हैं और फिर लोग उसकी बातों को सर के ऊपर से जाने देते हैं, यानी कि उनकी बातों का कोई मतलब ही नहीं रह जाता है। इसीलिए सबसे पहली चीज़ ये कि आपको अपनी जबान और अपने विचारों को कंट्रोल में रखना चाहिए। एक ही सांस में सब कुछ बोलकर ख़त्म नहीं कर देना है, बल्कि थोड़ा सब्र रखकर आराम से दूसरों की बातों को सुनने के बाद ही कोई प्रतिक्रिया जाहिर करनी है, नहीं तो ये बहुत ही नुकसानदेह साबित हो सकता है। नंबर सिक्स, सक्रिय रूप से सुने। बहुत सारे लोगों में ये कमियां होती है कि वो बात को सुनते नहीं हैं, बल्कि अपनी बात सुनाते रहते हैं। ऐसे लोगों से कोई भी कम्युनिकेट करना पसंद नहीं करता। सबसे अच्छा तरीका यह है कि आप एक्टिवली सामने वाले को सुने, तब आपका कोई भी रिएक्शन उनके सामने रखें, क्योंकि आधी अधूरी बात सुनकर कुछ भी बोल देना आपको मूर्खता के पात्र में डाल सकता है। इसलिए जब भी किसी से बात करो तो एक्टिवली अपने सामने वाले इंसान को सुनो और इससे आपकी कम्युनिकेशन स्किल काफ़ी हद तक मजबूत हो जाएगी। इसीलिए कम बोलो और ज़्यादा सुनो। नंबर सेवन, सकारात्मक वातावरण बनाने का प्रयास करें। आपको जब भी किसी ग्रुप में या फिर इंडिविजुअली किसी से कम्युनिकेट करने को बोला जाए तो एक चीज़ ज़रूर करना, आपके जो आसपास का माहौल है ना, उसे समझदारी पूर्वक पॉजिटिव रखना। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम कुछ भी बोले जा रहे हैं और लोगों को जैसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है। अगर आप किसी को भी पॉजिटिव फील कराते हो तो सामने वाला इंसान आपकी बातों में इंटरेस्ट ज़रूर रखेगा और ऑब्वियसली लोग ऐसी ही बात करने वाले लोगों को पसंद करते हैं। आप खुद भी तो यही करेंगे ना। इसीलिए जब भी आप किसी से बात करो थोड़ा लॉजिकली बात करो और फिर इससे भी आपका कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा हो जाएगा। नंबर एट, समय और दूरी। सबसे ज़रूरी बात, बात करते समय थोड़ा टाइम और स्पेस के साथ ही किसी से बात करो। ऐसा नहीं कि सामने वाला इंसान इससे पहले कि कुछ समझे आप अपनी बातों की बरसात किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं। थोड़ा समय दो उसे समझने का, सामने वाला इंसान को बोलने का और सोचने का मौका दीजिए, जिससे वो बोर या अनकंफर्टेबल फील ना करे। इस पर भी आपको बेहतर तरीके से ध्यान देना चाहिए। तो दोस्तों, आपके क्या विचार हैं इस वीडियो के बारे में नीचे हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करने के साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ में जरूर शेयर करें और ऐसी ही जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा।